जय श्री राधे कृष्णा, आप सभी को मेरा नमस्कार है। आज मैं इंडियन डेजर्ट Phirni बनाने जा रही हूँ, जो कि खीर की तरह बनती है, लेकिन खाने में रबड़ी की तरह लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके लिए मैंने मुट्ठी भर कर दो मुट्ठी बासमती राइस ले लिया है, छोटे दाने की। उसको पाँच मिनट के लिए भिगो कर रख दिया था, छान करके। कढ़ाई में मैंने देसी गाय का घी डाला था, उसमें मैं ये फ्राई करूँगी चावल को। लाइट ब्राउन होने तक फ्राई फ्राई करने के बाद इसको फाइन पेस्ट पीस लेंगे। पीसते समय हल्का पानी की ज़रूरत पड़े तो पानी ले सकते हैं। और इसमें दूध में मैंने ये राइस को डाल दिया है, साथ साथ पकाएंगे। सूखी नारियल की कद्दूकस किया हुआ इसमें डाल दिया है। साथ ही इसी में जितना चीनी चाहिए मीठा उतना हिसाब से डाल देंगे। किशमिश डाल दिया है, इसको चलाते रहेंगे। ये गाढ़ा हो रहा है, ये तैयार हो रहा है। अब इसमें छः से सात इलायची का पाउडर बना करके मिला देंगे। इलायची लास्ट में देने से इसकी सुगंध अच्छी बनी रहती है इलायची की। और साथ ही इसमें बादाम डाल दिए, कोई भी ड्राई फ्रूट्स हो वो डाल सकते हैं। तैयार हो गया Phirni. वीडियो का अंत तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।